हेलो गाइज वेलकम बैक टू ओनलाइन स्टडी यूके ओनलाइन स्टडी यूके में आपका स्वागत है आपको हम परीक्षा के दृष्टी से आज नीती आयोप के जितने भी कुश्चेन वनेंगे उनके बारे में आपको आपसे बात करेंगे तो आईए बढ़ते हैं बिना चाइम गवाए ही जल्दी से तो लास्ट तक जरूर देखें और लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दें तो आईए बात करते हैं छटी योजना इसमें कुछ बाते करते हैं छटी योजना जो सिक्त प्लान था इस योजना में 1980-85 में ठीक है कि जो सुरुआत थी घरीबी कहते हैं उसे 20 सूत्री काधिकरम सरकार ने जारी गिया था जिसके दौरा गरीबी जो गरीब जनता थी उनके जीवन इसतर को सुधारने की को को सिस प्रत्यक्ष रूप से की गई थी ठीक है गरीबी उनमूलन की ओजना लेकिन काधिकरम जो गरीबी हटा हो था वो दूसरा ठीक है वो छटे में था इसके बाद बढ़ते हैं आगे कुश्चन नमबर एक में कुश्चन नमबर एक है नीती आयोग ठीक है नीती आयोग की स्थापना कब हुई थी नीती आयोग की स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 को हुई थी ठीक है पीम नरेंद्र मोदी जी दौरा की गई थी ठीक है इसके बाद next question second number में second number में नीती आयोग किस सिद्दान्थ पर कादि करता है किस सिद्दान्थ पर कादि करता है सहकारी संगवाद ठीक है cooperative federalism के सिद्दान्थ पर कादि करता है ठीक है नीती आयोग इसके वाद है कुश्चन नमबर थर्ड नीती आयोग के गठन में कौन सामिल होता है मतलब कौन सामिल है ठीक है बारत का प्रदाहन मंतरी सासी स्चेतरिय परिशत विसिस्ट आमंतरित और पूर्णकालिक संगटिक संगटिदिंक धाचा ठीक है ये सब ही इस आयोग में सिम्मिलित है ठीक है इसके बाद नेकसा आता है कुश्चन नमबर फोर्थ कुश्चन नमबर पोर्थ है निम्न लिखित में से कौन सी नीती आयोग के गवर्निंग कांसिलिंग का हिस्सा है ठीक है गवर्निंग कांसिलिंग का जो हिस्सा है वो सभी राज्यों के मुख्यमंतरी ठीक है सार रहता है question number फित नीती आयोग की 보내 galis प्राइशियों की संख्या कितनी होती है पूरणिक सद्यों की संख्या है पाँच थीक इसके बाद लीक्ड है question number six नीटी आयोग में पदेन जो सदस्द्शिए है उनकी संख्या कितनीं है पदेन सदस्द्श नुंकी संख्या उनके द्वारा पदेन सदश्य नामित किये जाते हैं ठीक है, कोशे नम्बर एट है, निमने लिखित में से कौन सा नीती आयोक का कार्दय नहीं है, राश्तिय विकास की प्राथेमिक्ताओं रड़नितियों की एक रड़नितिक विक्सित करना है, ठीक है, सहकारी संगवाद को बड़ावा देना cooperative federalism है ठीक है ये भी इनका सिद्दान्त है ये क्यान नवाचार और उद्ध्यमसीलता विक्सित करने वाली पड़नाली बनाना सही है भारत का पंचवरसी योजनाओं को अंतिम स्विकृति देना ये नहीं है ठीक है इसके बाद question number 9 है नीती आयोग के वर्तमान CEO वर्तमान में जो CEO है अभी अमिताप कान्त है इसके नीती आयोग के CEO वर्तमान में question number 10 है नीती आयोग के बारे में निम्नलिक इत्मे से क्या सही डंग से मेल नहीं खाता है ठीक है नीती आयोग प्रधान कारज़ा दिल्ली में है सही है इसका नरिंद्र मोधी इसके अध्यक्षे है ठीक हो गया Parent Agencies की भारत सरकार है सही है नीती आयोग को प्रतिस्थापित किया गया रास्टी ये विकास परसर द्वारा ये गलत है क्योंकि इसे योजना आयोग द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था ठीक है नीती आयोग द्वारा नियमित जो नियतम नीती इनेटी टू यिल्ड एंस्पाइरेशन तार्गेट्स एंड एसोसेशनबल मीन्स की पहल कप की गई थी यह करी गई थी 2015 सूल में ठीक है इसके बाद नेक्स्ट कोश्चन है ट्वल बे नीती आयोग के एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक पहल ठीक है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक पहल के बारे में निमनल कित्मे से कौन सा कथन सही है जिलों की एस्पिरेशनल रैंकिंग दस माप तंड पर है अधारित है ठीक है ये गलत है आकांग्छी जिलों के लिए पहली डेटा रैंकिंग जून 2018 में जारी की गई थी ये कथन सत्ते है ठीक है इसके बाद कुश्चन नमबर 13 है एक जून 2018 और 31 अक्टूबर 2018 की अवधी के लिए निमने लिखे जिले में से किस जिले में किस जिले ने एस्पिरेशनल जिलों की लिस्ट में सीर्सिस्तान बने आ था ये था वुरुद नगर तमिलनाडू के दौरा फस्ट इस्टान पर था इसके बाद next है 14 question है जास्टी इस्रम अर्थसास्तर सोदेवं विकास स्थान निल ऐरडी नीती आयोक का अधिनिस्त कादले है यह पहले किस रूप में जाना जाता था ठीक है यह जाना जाता था I amr ठीक है आई a-m-r के रूप में जाना जाता था ठीक है नेक्स question नमबर 15 ह Institute of Applied Manpower Research Institute of Applied Manpower Research की जो स्थापना Society Registration Act 1862 के अंतरगत किस वर्स हुई यह हुई थी 1862 के एक्ट के अंतरगत हुई थी 1962 में ठीक है 1968 में हुई थी इसकी स्थापना इसके बाद है IAMR का नाम बदल कर कब NILERD कर दिया गया ठीक है यह नौजून 2014 को इसका नाम चेंज करके IAMR का नाम चेंज करके NILERD कर दिया गया ठीक है इसके बाद Q17 नीती आयोग ने 3 दस्तावेज जारी किये हैं वे हैं निम्न लिखित में से तीन वर्सी कार्डियाजंडा है ठीक है एक तो सात वर्सी है मध्यमवधी की रणीती का दस्तावेज है और पंदर वर्सी है लक्षी दस्तावेज है ठीक है इसके बाद है question number 18 नीती आयोग के action agenda में ठीक है action agenda में किसानों की आई को किस वर्स तक दुगनी करने का लक्ष रखा गया है 2022 तक किसानों की आई को दुगनी करने का लक्ष रखा गया है ठीक है इसके बाद आता है नीती आयोग और योजन आयोग में विशिक गिता पर बल देता है और यह सहकारी संगवाद थीक है, कौपरेटिव फेर्रिलीज्टिम की वहावना पर काज़वर करता है क्योंकि यह राज्यों की समान भागेदारी सुनिश्चित करता है योजनायोग में इसने एक सववेदानिक निकाई के रूप में कार्दे किया है था ठीक है जबकि ऐसा इसे ऐसा दर्जा नहीं मिला था ठीक है यह सिमित विशिसक्गिता पर निर्भर था इसकी जो वार्थिक योजना बैठकों में राज्यों की वागेदारी बहुत कम रहती थी ठीक है इसके बाद जो नीती आयोग था प्रधान मंतरी के द्वारा नियोग तो सचियों और CEO के रूप में जाना जाता है यह बॉटम टू अप एप्रोच पर कार्दी करती है नीती आयोग ठीक है इसे नितियां लागू करने का अधिकार नहीं है नीती आयोग को ठीक ह इसे धन आवंटित करने की सक्तियां नहीं है जो वित्तमंतरी के पास नहीं थे ठीक है इसमें योजना योग में सचियों को सामानी परकिरिया के माध्यम से नियोगती किया जाता था यह टॉप डाउन अप्रोच पर कार्दी करता था ठीक है यह राज्यों के लिए नीतिया बनाता था और स्विकृत योजनाओं के लिए धनावंटित करता था इसे मंतरालियों और राज्यसरकारों को धनावंटित करने की सक्तियां प्राप्त थी ठीक है तो गाईज वीडियो सेशन देखने के लिए धन्यवाद कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में चरूर बताएं औ और लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें ओनलाइन स्टडियों के थैंक यू चैन चै भारत